बाई जैसे Q ढूंडे जैसे गाने इनका तो एक परपस है ना एक आपकुछ बात कहना चाहते हो तो बाई यह जो जवानी जैसे गाने इनका क्या परपस है और उसकी वीडियो भई कुछ अलगा ऑप अनिमेटीड वीडियो बहुत देखिया है हमने बट वो कुछ अलगी थी यार जरा उसके उस गाने के बारे में बताओ जरा पीछे की कहानी मालब गाने का क्या है कि अब जैसे यार जिस तरीके के मैं गाने बनाता हूं तो एक सर्टन ओडियंस बनी हुई है उस चीज की कि भाई ठीक है जो लोग अदास हैं कुछ भी मेंटल हेल्थ के भी बहुत लोग जोड़ेव हैं मेरे साथ तो उनके लिए यार सिर्फ यही तो एक आदा कभी मन करता है कि यार यह भी देखो ना मौज लोग क्या दिखकता है तो वो उस परस्पेक्टिव से भी बना था प्लस कुछ ऐसी चीज़े होती है कि भाई अब ऐसा तो है नहीं कि मैं एक तरीके का आर्टिस्ट मेरे अंदर स्ट्स भस भी निकलेगा पचास तरीके की आर्ट निकलती है कुछ को जबर्दस्ति रोकना पडता है कुछ को नहीं रोकना चीए तो जवाणी ऐक उस ही रोकना है तो जवानी तरीकेशंया और खमैद अधि यह भी आर्ट ही है अगि मितलब उसको आप यह नहीं का होगा न क्यूं ढूंडे जैसे गाने हो गए आपने चड़िया, एकराथ, रावन, सहावन ये वाले गाने हो गए इननका बहुत बड़े पर्पस है जवानी जैसे गाने की प्योरली एक sampel आर्ट है बना विबस जो भी है तो ये बस उसी अंग अंदर से निकलवाने की कोई inspiration भी है? नई यार या आप ले ले लेते हो कहीं से कोई चहरा पसंद आया? नई, inspiration कहने को तो सब कुछ inspiration है मैं कोई ऐसा ही थोड़ी भगवान ने फैका हूँ मैं तो भाई हम पैदा होते हैं आपने आज पास चीजे देखते हैं वो चीज़ों सीखते हैं वो चीज़े दिमाग में बैठती हैं उन से हम कुछ भी कंस्रक्ट कर रहे हैं कुछ भी मैं बोल रहा हूँ, यह सब कुछ मैंने picked up ही है इधर उधर से तो inspiration कहना को सब कुछ भी है पर जबरदस्तीन लेता मैं inspiration तो वही वाली चीज है कि भाई हाँ जवानी बगेरा के लिए आप किसी भी इस चीज के लिए यह बस होती है मेरे पास मैं कोशिश नहीं करता मेरे पास और यह निकल जाए मेरे पास बहुत बोटा बैंक पड़ा था हूँ अशी सोग आने हूँ बीदी मतलब ऐसा कोई चेहरा नहीं है कि यार ये चेहरा यहां दिखा था इस पे ये कुछ ऐसा फीलिंग निकाल दी कि तेरी चेड़ती ये चेड़ती जवाणी मैं समझ गया भाई पूछना के लिए कोई दिखियो सोलो ट्रिप पे जवाणी का सवाल इसने लेकर आई है जवाणी वैसा साड गाना तुमना ध्यान दिया हो तो अहां साड तो है लिरिकली साड होने के लिए भी तो एक हुआ